Hello friends, welcome to my new vlog. तो सुबह सुबह मैं लग गई हूँ अपने घर के कामों में एंड फिर सबसे पहला काम आता है ग्रॉसरी ऑर्डरिंग का, because पनव को लेके हमेशा बाज़ार जाना होता नहीं है एंड सुबह को जो भी ज़रूरी सामान घर में चाहिए रहता है वो सब ऑर्डर करना ज़रूरी हो जाता है। एंड पानी का बॉटल जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे ग्रॉसरी लिस्ट में आज इसीलिए है क्योंकि मैं जहाँ से पानी ऑर्डर करती हूँ ना, वो लोग शायद ही आज डिलीवरी देंगे एंड वो पानी पीने का ख़त्म हो चुका है क्योंकि आज है twenty six January. And happy Republic Day to you all. तो आज सभी का हॉलीडे है एंड पनव आज घर पे है, स्कूल नहीं है। तो इस बार क्या हुआ ना, इन लोग को तीन दिन हॉलीडे मिल गया है, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। तो आज का ये जो व्लॉग है ना, इसमें मैं अपना दो दिन का winter routine मॉर्निंग वाला शेयर किया है मैंने। ये नॉर्मल एक फुल डे व्लॉग नहीं है। इसमें मैंने आज 26 जनवरी का morning routine एंड 27 जनवरी का भी थोड़ा सा morning routine शेयर किया है इस व्लॉग में। दो टोमेटो सॉस दो।
दे दो। टमाटो सॉस को आप रख दोगे इस जगह पर?
हाँ रख देंगे। ये आपका नाश्ता बन गया है, बस अब फटाफट खा लो, फिर नहा लेना, ठीक है?
लाऊंगा।
यम्मी लग रहा है तो देखने में?
हाँ।
हाँ बेबी,
हाँ।
यम्मी लग रहा है ना?
हाँ।
खाने में भी यम्मी हुआ है। पनव को मैंने नहला दिया है एंड अभी इसको बोला है मैंने कि बरामदा में थोड़ा देर खड़ा हो जाओ धूप में, because इसको सर्दी खांसी काफ़ी रहता है।
Forty one two hundred, forty two two hundred, forty three two hundred, forty four two hundred, forty five two hundred, forty six two hundred, forty seven two hundred, forty eight.
अभी हो गई ये शाम एंड uh, मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय, black tea with sugar but without milk. Normally आजकल ना शाम को ब्लैक टी पीने का ही मन करता है। ऐसे भी आज दिन में ना हम लोग खाना बाहर से ऑर्डर किए थे because आज 26 जनवरी है, काफ़ी ऑफर्स चल रहा था। तो रिपब्लिक डे है, हॉलीडे है, हम लोग कहीं घूमने तो नहीं गए, पर मैंने सोचा मैं और पनव दोनों बाहर का खाना खा लेते हैं। तो थोड़ा सा हैवी लंच होने से मन रहता है कि शाम को ब्लैक टी ही पिया जाए। तो पनव ना आजकल स्ट्रॉबेरी खाना सीखा है। स्ट्रॉबेरी कहाँ खाया था फर्स्ट टाइम आप?
मेरा जब थर्टीन थर्सडे जब था ना,
थर्सडे जब स्कूल गया था तब
तब मैंने तब मैं स्कूल में से स्ट्रॉबेरी खाया था, लेकिन थोड़ा थोड़ा खट्टा, तो
कोई फ्रेंड लाया था क्या? स्कूल खट्टा, मतलब थोड़ा सा खट्टा लगा था। तो एक काम करना, थोड़ा सा गर्मी आने दो, मैं स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बना दूंगी आपको घर पे। हाँ,
हाँ, और मैं आपको डेयरी मिल्क आइसक्रीम बना दूंगा।
आपको डेयरी मिल्क आइसक्रीम बनाना आता है क्या?
हाँ आता है। फर्स्ट डेयरी मिल्क को खोलो, फिर पैकेट से काटो, फिर दूध डालो, फिर आइसक्रीम स्टिक डालो, फिर जल्दी वो आने के लिए फ्रिज पर डालो, हो गया डेयरी मिल्क आइसक्रीम।
वाह, आप तो पूरा सीख लिया डेयरी मिल्क आइसक्रीम बनाना, है ना? हाय फ्रेंड्स, अभी बज गए रात का साढ़े आठ एंड आज दिन भर में एज सच कोई व्लॉग करना मेरा हुआ नहीं। रीज़न uh, क्या था मुझे नहीं पता, मैं किस चीज़ में बिज़ी थी। नॉर्मल घर के काम में ही बिज़ी थी और तो कुछ है नहीं। एंड आज मेरा कुकिंग भी नहीं हुआ क्योंकि आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी। तो सबसे पहले सबको बोलना चाहती हूँ very very happy Republic Day. तो दिन के एंड में बोल रही हूँ, पर क्या करूँ, जैसा आ, मतलब जैसा पहले से ठीक किया हुआ था वैसे ही शायद मैं कुछ काम कर रही हूँ। ऐसे ही शायद था, पहले से ठीक किया हुआ था कि मैं शाम को विश करूँगी, तो शाम को विश कर रही हूँ, आई मीन रात को विश कर रही हूँ। तो आज हम लोग बाहर से ही खाना ऑर्डर करके लाए थे एंड कुछ खाना बनाना हुआ नहीं। एंड रात को एक्चुअली क्या है ना, थोड़ा सा लंच एंड स्नैक्स अगर हैवी हो जाता है तो फिर इंसान को रात का डिनर करने का मन नहीं करता है। मेरा भी यही हाल है एंड परव का भी। तो मैं सोच रही हूँ कि सब्जी बनाऊँ कि नहीं बनाऊँ, बिकॉज मैं एक नॉर्मल सा ही आज सब्जी बनाने वाली थी आलू का। तो मैं सोच रही हूँ क्योंकि रोटी मासी बना के गई है, पर थोड़ा सा हम लोग का आज पेट भरा भरा सा है, तो पता नहीं आज हम लोग रात का डिनर करेंगे कि नहीं करेंगे। पर कोशिश करूंगी कि मैं और पनव एक एक रोटी खा के कम से कम सोए। आ, देखते हैं। एंड आज दिन भर में एज सच कुछ व्लॉगिंग मेरा हुआ नहीं है, रीज़न क्या है मुझे नहीं पता। फिर फिर भी मैंने कोशिश किया सुबह को नाश्ते के टाइम एंड शाम को नाश्ते के टाइम थोड़ा थोड़ा कवर अप करने की एंड पनव की थोड़ी थोड़ी मीठी एंड बातें। आ, तो बस थोड़ा थोड़ा सब कुछ ही शेयर करने की कोशिश करेंगे आप लोगों के साथ। एंड डेली व्लॉग्स तो अभी मेरा आता ही है, तो आई आई होप कि आप लोग देख ही रहे होंगे। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल में कोई भी व्यूअर नए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो I will love to reply to your comments. तो मैं इस साइड घूम गई हूँ, उस साइड नहीं। तो उस साइड uh, से जब बात कर रही थी ना तब लाइट फेस uh, में नहीं आ रहा था, तो फेस में अगर लाइट नहीं आता है तो वीडियो प्रॉपर तरीके से अच्छा नहीं आता है। तो अभी मैंने सोचा इस तरफ फेस कर लूँ।
तो आज ठंडी बहुत है एंड uh, पता नहीं ठंडी कब कम होगा। अब तो लग रहा है जैसे जब समर आता है ना हम लोग बोलते हैं कि विंटर कब आएगा विंटर कब आएगा। अब जब विंटर आ गया है इतना ज़्यादा विंटर आ गया है इस बार कि हम लोग सोच रहे हैं कि अब अब तो बस विंटर जाओ एंड समर आ जाओ। एंड uh, आज दिन में मैं सोच रही थी समर कब आएगा समर कब आएगा। फिर मैं सोच रही थी ओह समर के टाइम में तो फिर मैंगो टाइम हो जाएगा। एंड हर साल ही मैं पनव को बोलती हूँ कि पनव आप मैंगो खाना सीख जाओ आप मैंगो खाना स्टार्ट कर दो क्योंकि आ, अच्छा लगता है मैंगो खाने में एंड सब चीज़ सीजनल फ्रूट से ज़्यादा अच्छा कोई भी चीज़ में नहीं होता है। आ, लोग ऐसे बोलते हैं मैंगो खाने से वेट बढ़ता है ये बढ़ता है पर मुझे लगता है सब चीज़ में कुछ ना कुछ फ़ायदा होता है एंड मैंगो में भी कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर है सब फ़ूड में ही फ़ायदा है। तो मैं आज पनव को बोल ही रही थी तब पनव मैंने मुझे दिन में बोला कि मेरे लिए मम्मा स्ट्रॉबेरी लाना because इसने स्कूल में किसी फ्रेंड से स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी टेस्ट किया होगा तो इसको अच्छा लगा पर थोड़ा सा खट्टा है। तो मैं सोचने से पहले आई I mean mean, लाने से पहले सोचूँगी क्योंकि इसका एक्चुअली uh, सब चीज़ मूड के ऊपर डिपेंड करता है। कोई चीज़ एक दो दिन टेस्ट कर लेता है उसको अच्छा लगता है फिर हो सकता है कि थर्ड डे उसका टेस्ट उसको अच्छा नहीं भी लगता हो। तो जब इसने बोला है कि स्ट्रॉबेरी खाना है तो कोशिश करूँगी स्ट्रॉबेरी लाने की पर मैं इस बार पूरी तरह से कोशिश करूँगी इसको मैंगो खिलाने की क्योंकि मैंगो तो सीजनल फ्रूट होता है एंड पूरा दुनिया को आम पसंद है बहुत गिने चुने लोग होंगे जिनको आम पसंद नहीं है एंड मैं चाहती हूँ कि पनव भी आम खाना सीख जाए तो अच्छा है मैंगो से हम लोग बहुत कुछ बना सकते हैं and summer time is mango time.
Hi friends good morning तो अभी हो गई है नेक्स्ट डे मॉर्निंग एंड ये मेरा सेकंड morning routine है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ। Uh, क्योंकि एक्चुअली है क्या होता है ना मॉर्निंग में बहुत सारे काम रहते हैं एंड कैसे हम लोग बच्चा लेके uh, अकेले मैं मैनेज कर रही हूँ वही सब routine मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। एंड मॉर्निंग में uh, जैसे कि आप कह सकते हैं एनर्जी भी लोगों में फुल होती है। तो मेरा वैसा कोई सुपर फिट morning routine नहीं है, जैसे कि मैं अपना योगा कर रही हूँ, अपना ड्राई फ्रूट्स खा रही हूँ, अपना एक्सरसाइज कर रही हूँ, वैसा कुछ routine मेरा नहीं हो पाता है। बस नॉर्मली जो भी घर के काम मैं करती रहती हूँ, पनव को जैसे मैनेज करती हूँ, कैसे हम लोग का ब्रेकफास्ट वगैरह मैनेज करती हूँ एंड विंटर मॉर्निंग में स्पेशल केयर बच्चों के लिए देना ही पड़ता है तो वही सब शेयर कर रही हूँ। एंड ये जो दो routine मैं शेयर कर रही हूँ, ये स्पेशली जिस दिन बच्चा घर पे है उसी दिन का routine मैं शेयर कर रही हूँ, क्योंकि एक्चुअली क्या है ना, बच्चा जब स्कूल पे चला जाता है तब मम्मी लोग फ्री भी हो जाती है। तो हर दिन ही ना जब पनव वॉशरूम से फ्रेशन अप होके आता है, मैं इसका मुंह आँख सब धुला देती हूँ। उसके बाद मैं इसको हमेशा ही बोलती हूँ कि बेटा आप ज़्यादा करके पानी पिया करो। तो इतना दिनों से ना हम लोग सुबह गर्म पानी पी रहे थे, तो आज थोड़ा सा वेदर मुझे नॉर्मल लगा तो मैं इसको ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिला रही हूँ।
एंड ये जो routine है च्यवनप्राश का, ये मैं इसमें इनकलकेट करना चाहती थी बहुत दिनों से, because ये हमेशा ही सर्दी खांसी में रहता है। तो मैं सोच रही थी ऐसा है उसको क्या दूँ कि उसका इम्यूनिटी पावर भी थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होए।
फिनिश करो पूरा, पूरा स्पून, पूरा स्पून फिनिश करो। ये क्या चल रहा है, ये क्या चल रहा है? मुंह में लग जाएगा स्पून, ऐसे करोगे तो मुंह में। दिखाओ दिखाओ, फिनिश किया तुमने? दिखाओ स्पून, दिखाओ एक बार, दिखाओ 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 स्पून दिखाओ। हाँ, पूरा फिनिश कर दिया पनव ने।
तो पनव को च्यवनप्राश देने के बाद सीधा आ जाती हूँ मैं किचन में एंड उसका दूध गर्म करने, एंड साथ ही साथ मैं अपना ब्रेकफास्ट, अपना चाय का तैयारी भी कर लेती हूँ, because एक बार पनव दूध बिस्किट खा लेता है या दूध कॉर्नफ्लेक्स खा लेता है, उसके एक घंटा बाद ही उसको नाश्ता देती हूँ। तो दूध चाहे ये किसी के साथ भी ले, कॉर्नफ्लेक्स के साथ या बिस्किट के साथ, पीडियाश्योर मैं हमेशा दूध में इसका डालती हूँ। तो पहले ना ये कुछ दिनों तक दूध कॉर्नफ्लेक्स खाता रहा सुबह को, मैं भी हैप्पी थी कि चलो अच्छा चीज़ जा रहा है पेट में, पर अभी ना ये चाहता है कि गुड्डे बिस्किट और दूध, तो बच्चा का टेस्ट ऐसे भी चेंज होता रहता है, तो इसमें कोई उपाय नहीं है।
गरम है, जल्दी जल्दी खाओ, बिस्किट मेल्ट हो जाएगा।
तो विंटर्स में ना ये देखिए बटर हमेशा ऐसा हार्ड हो जाता है, फिर इसको मेल्ट करके ही ब्रेड में देना पड़ता है। तो आज मैंने सोचा मैं बटर को मेल्ट करके ही फिर ब्रेड में लगाऊंगी, नहीं तो नॉर्मली बहुत मुश्किल हो जाता है। ब्रेड चाहे आप कितना भी सेक लो, बटर अगर आप मेल्ट नहीं करेंगे तो बहुत मुश्किल हो जाता है। एंड uh, ये था मेरा दो दिन का सुबह का routine जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी। एंड uh, इस व्लॉग को मैं uh, ज़्यादा लंबा और नहीं करूँगी because ये दो दिन का डिटेल routine हो गया, जिसमें शायद एक दिन का मैंने कुछ चीज़ें और दूसरे दिन का कुछ चीज़ें आप लोग के साथ शेयर किया। I hope कि आप लोग को ये मेरा वीडियोस पसंद आ, आएगा। एंड uh, किस तरह का वीडियोस आप लोग और मेरे चैनल में देखना चाहते हैं प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आप लोग मेरे चैनल में हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.